हाँ जी भाई, सबसे पहले तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि इसी 10 फरवरी को एक बहुत ही बड़ा Scholarship Test होने जा रहा है और ऐसा डिफेंस में पहली बार कुछ हो रहा है जिसका नाम है वरदान Scholarship Test. ये coast guard, नेवी और एयरफोर्स के कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। और यदि आप इसमें टॉप करते हो, ठीक है, टॉप 15 विनर्स इसमें चूज किए जाएंगे। तो अभी मैं बता दे रहा हूँ इसमें क्या क्या आपको प्राइजेस मिलेंगे, लेकिन इसका जो रजिस्ट्रेशन प्राइस है वो आर एस फिफ्टी रुपीज़ है, तो फिफ्टी रुपीज़ कुछ नहीं है आपके लिए, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अगर आपको अपने ऊपर जो है विश्वास है तो फटाफट अपने आप को रजिस्टर कर लो। तो कि यदि आप इसमें टॉप 5 में आते हो तो बहुत ही बड़ा स्कॉलरशिप अप टू 10,000 का आपको जो है टॉप 5 लोगों को स्कॉलरशिप दिया जाएगा और बाकी जो 10 विनर्स होंगे उनको परीक्षा ऐप का छः सौ रुपये का जो है ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का हर एक एग्जाम का पास दिया जाएगा, ठीक है। तो फटाफट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अपने आप को रजिस्टर करो। और जो लास्ट डेट है वो 9 फरवरी है, 9 फरवरी को बंद हो जाएगा रजिस्ट्रेशन। तो 9 फरवरी से पहले पहले जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन कर लो अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है। देखो, और ये कोई नहीं करवा रहा है, ठीक है, ये करवा कौन रहा है, कोई ऐसा नहीं है कि कोई मीडिया प्लेटफॉर्म करवा रहा है, अनअकैडमी करवाए या फिर परीक्षा ऐप, ये सिर्फ और सिर्फ जो है मेरा एक चैनल है और एक चैनल ज्वाइन इंडियन नेवी, दो चैनल मिलकर के इसको Telegram ग्रुप पे करा रहे हैं। और हाँ, रजिस्ट्रेशन जब आप करिएगा तो ध्यान रखिएगा कि आप उसी नंबर से जो है रजिस्ट्रेशन करिएगा जिस नंबर से आप Telegram चलाते हो, ठीक है। तो ये कहाँ पे होगा, Telegram ग्रुप में होगा ये आपका Scholarship Test. फटाफट रजिस्टर कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हाँ जी भाई, जय हिंद। अब आप में से जितने भी लोगों ने coast guard db gd यांत्रिक में फॉर्म डाला है, अब जो कुछ भी बताने वाला हूँ बिल्कुल ध्यान से इस चीज़ को सुनिएगा। देखिए, आपको ये तो पता है यहाँ पे दिया हुआ है कि जो आपका एग्जाम है वो मिड या फिर एंड ऑफ मार्च जो है होगा आपका, ठीक है, एंड या फिर मिड ऑफ मार्च 2022। लेकिन यहाँ पे मैं आपको फिक्स एग्जाम डेट बताने वाला हूँ कि आपका एग्जाम, अ, मिड मार्च होगा या फिर एंड ऑफ मार्च होगा। तो उस हिसाब से आपको जो है बिल्कुल तैयार हो जाना है, अपने आप को तैयार कर लेना है। क्योंकि देखो यार, अगर जो मैं आपको डेट बताने वाला हूँ, मुश्किल से आपके पास डेढ़ महीने का भी समय नहीं बच रहा है, ठीक है। और अभी भी आप लोग क्या है, अभी सो रहे हो आप लोग, कहीं बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ है, क्लासेस चल रही हैं, क्लासेस पे आप लोग दिखाई नहीं दे रहे हो, ठीक है, चाहे वो इंग्लिश की क्लास हो, साइंस की, मैथ की, कहीं भी। और सिर्फ ये मेरी ही बात नहीं है, कोई भी अभी एजुकेटर जो आपको coast guard के लिए क्लासेस दे रहा है, आप लोग किसी की भी आप क्लासेस नहीं देख रहे हो, ठीक है। तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती है भाई साहब। कट ऑफ जो है आपका रुला देने वाला है, ठीक है। और पिछली बार अभी कट ऑफ ने रुलाया था, इस बार भी रुलाएगा आपको कट ऑफ अगर निगेटिव मार्किंग नहीं है तो। तो प्लीज़ एक्टिव होकर के जो है अपने खुद का जो है सेल्फ स्टडी भी करो और जो कुछ भी पढ़ाया जा रहा है जो आपके इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, आपके एग्जाम के नज़रिए से, वो सारी क्लासेस देखा करो, ठीक है। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं जो आपका फिक्स एग्जाम डेट है, बिल्कुल वो चीज़ फिक्स है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, बिल्कुल फिक्स बता रहा हूँ कि इस डेट से आपका एग्जाम शुरू हो जाएगा। देखिए, पहली बात तो ये मिड ऑफ मार्च में आपका एग्जाम होने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। मिड ऑफ मार्च किस लिए नहीं होगा, क्योंकि आपका 18-19 जो है मार्च में आपका होली पड़ रहा है, ठीक है। तो होली के टाइम पे तो बिल्कुल भी आपका एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि जो coast guard का एग्जाम चलता है वो कम से कम 3-4 दिन चलता है, ठीक है। तो ये कभी जो है आज तक, पिछली बार भी जब हुआ था जो है पिछले साल जब मार्च में एग्जाम हुआ था तो इन्होंने जो है, अ, 18-19 मार्च से इन्होंने जो है मिड में शुरू किया था। तो मिड में तो कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि 14-15 मार्च में ये तो करवाएंगे नहीं, ठीक है। तो जो आपका एग्जाम डेट है वो कहीं ना कहीं 20 बीस मार्च के बाद ही पढ़ने वाला है, ठीक है। कहीं ना कहीं जो है या तो बाईस से शुरू हो जाए या चौबीस से शुरू हो जाए, ठीक है। तो आपका एंड ऑफ मार्च ही आपका एग्जाम होने वाला है, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। कभी भी मतलब 20 मार्च से लेकर के 25 मार्च के बीच में कभी भी आपका एग्जाम, ये पाँच दिन फिक्स है आपका, कभी भी आपका एग्जाम शुरू हो सकता है। तो उसी अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो आपके पास हमें लग रहा है कि 45 दिन भी मुश्किल से सही से तैयारी करने के लिए नहीं बच रहा है, ठीक है। और आपके अंदर क्या है, अभी भी आलस से भरा पड़ा है। लास्ट का दस दिन जब आपका बचता है तो आप जागते हो कि अरे यार अभी तैयारी नहीं हुई, चलो ये क्लासेस देख लेते हैं, सर क्या प्रोवाइड करा रहे हैं, लास्ट दिन में कौन सा अमृत घोल के सर पिला देंगे, ठीक है। तो प्लीज़ यार रिक्वेस्ट है, दिल से बुरा लगता है कि माता पिता का आप लोग जो है ऐसे आ, समय ले रहे हो माता पिता से कि समय दो मैं एग्जाम निकाल करके दिखाऊंगा, और माता पिता की जो आंखों में आप लोग धूल धूल डाल रहे हो इस तरह से, ठीक है। तो एक्टिव होकर के अपनी खुद भी जो है घर घर बैठ करके अपनी सेल्फ स्टडी करो और जो कुछ भी पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़ो, ठीक है। और हाँ, अगर तैयारी अच्छी है तो जो मैंने आपको बताया है कि उसके लिए रजिस्ट्रेशन ज़रूर कर लो आप लोग जो है Scholarship Test के लिए, क्योंकि बिल्कुल आपके एग्जाम लेवल के क्वेश्चन वहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। तो फटाफट अपने आप को जाओ रजिस्टर कर लेना और अपनी तैयारी शुरू कर दो। जो भी डेली क्लासेस आने वाली है, साइंस की हो, जीके की हो या फिर इंग्लिश की, सारा देखे करो और मैथ का भी, ठीक है। चलो धन्यवाद सभी को।